पुलिस के अनुसार दोफार गवर्णरेट पुलिस कमांड ने एक नागरिक को पुलिस करमेयों का रूप धारन करने और जबरन चोरी करने के आरोप में गिरफतार किया आरोपी ने पीड़त को रोका और उसे एक ATM से पैसे निकालने के लिए मजबूर किया और फिर भाग गया तलाशी वजाँच से आरोपी की पहचान हो गई और उसे गिरफतार कर लिया गया मामला अभी प्रक्रिया धीन है विरासत और परियटन मंत्राले ने दो प्रतिश्थानों के खिलाफ दो लंगन जारी किये जो मसकट में परियटक लाइसेंस प्राप्त किये बिना होटल व्यफसाय चला रहे थे मंत्राले ने सभी गैर लाइसेंस प्रतिश्थानों से कहा कि वे परिटन कानून के कार्यकारी नियमों के अनुसार कानूनी प्रक्रियाओं से बचने के लिए आविशक अनुमूदन और लाइसेंस प्राक्त किये बिना गतिविती बंद कर दें। ओमान में तीन दिनों में करोना वाइरिस के 2087 नए मामले दर्च किये गए। इसके अलावा तीन नई COVID-19 से संबंदित मौते हुई।